मित्रों नमस्कार, सभी को जय हरि। संतों के द्वार पर का सातवां पुष्प हमने गूंथ लिया है। अब ये आठवां पुष्प हम गूंथने जा रहे हैं। सातवें पुष्प में हमने देखा कि किस तरह से नवनाथों का जन्म हुआ, उनकी किंवदंतियाँ या जो भी कथाएँ हैं उनको बिल्कुल संक्षिप्त रूप में हमने देखा। अब जो नाथ संप्रदाय के सबसे बड़े जो गुरु जिनको माना जाता है, गुरु गोरखनाथ, उनके विषय में अब हम चर्चा करने वाले हैं। इस चर्चा के पूर्व हमें देखना पड़ेगा कि जो सनातन धर्म है हमारा, इस सनातन धर्म में क्या हुआ कि सनातन धर्म का सर्म, आपको पता है कि सनातन धर्म में दो दो मुख्यतः मार्ग है। एक है आस्तिक मार्ग, दूसरा है नास्तिक मार्ग। आस्तिक मार्ग उस मार्ग को कहते हैं जिसके संत या विद्वान जो वेदों को मान्यता देते हैं, वेदांत को मान्यता देते हैं, उन्हें हम कहते हैं आस्तिक, जो ईश्वर को मानते हैं। और दूसरे जो होते हैं वो नास्तिक होते हैं। हम इसकी चर्चा आगे कभी किसी दूसरे वीडियो में करेंगे। आज हम देख रहे हैं कि ये जो वेद थे, इस वेदों का जो मार्ग था, उस मार्ग पे जो चलने वाले थे उसे कहते थे वेद मार्ग, वेद मार्गी। तो ये जो वेद मार्ग है, ये जो वेद थे, ये सभी के सभी वेद ये संस्कृत भाषा में है। और ये जो संस्कृत भाषा है, इसको समझने के लिए उसका व्याकरण को समझना, और अगर व्याकरण ठीक ठाक से आप ना समझ पाए तो वेदों का अर्थ निकालना कठिन हो जाता है। इसीलिए गुरु गोरखनाथ ने ये कहा कि जब आपको व्याकरण ठीक से नहीं समझ रहा है तो आप वेदों का ठीक से अर्थ नहीं समझ पाओगे। और समाज ने भी इस बात को समझा, तो लोगों ने क्या किया कि योग मार्ग की अपेक्षा लोग वैष्णव मार्ग की ओर आए। वैष्णव मार्ग वेद मार्ग से बहुत सीधा था। वेद मार्ग में आपको सारे तर्क वितर्क और वो सारे सिद्धांतों का अध्ययन आपको करना था, और उसके अनुरूप आपको आत्मा, परमात्मा और इन सारी चीज़ों को लोगों को वो कठिन लगने लगा था, और इसलिए उन लोगों ने चुना वैष्णव मार्ग। और वैष्णव मार्ग में क्या था कि वैष्णव मार्ग, वैष्णव मार्ग जो था ये महाविष्णु का मार्ग था, और महाविष्णु को सगुण रूप में देखने वाला ये मार्ग था। फिर प्रभु राम कहिए या कृष्ण कहिए, इनके अवतारों का वर्णन उसमें किया जाता था, इनके, इनकी मूर्तियों की स्थापना की जाती थी और उनका अध्ययन, उनका पूजन और वो किया जाता।
तो क्या हुआ, ये जो वैष्णव मार्ग थे, मार्ग था मतलब है अभी भी, तो ये वैष्णव मार्ग के तीन बातें जो है वो इसकी बहुत महत्वपूर्ण है। एक है राग, दूसरा है श्रृंगार और तीसरा है भोग। राग, भोग और श्रृंगार, ये तीन महत्वपूर्ण बातें जो है वो वैष्णव में है। राग क्या है? राग मतलब संगीत के द्वारा गीत गाकर, भजन गाकर, विविध तरह के राग गाकर क्या है कि अपने कृष्ण को, राम को, महाविष्णु को प्रसन्न करने की जो विधियां हैं वो सारी जो है वो वैष्णव में थी। फिर तरह तरह के भजन पद और वो गाए जाते थे, गीत, बहुत मधुर मधुर गीत जो है वो गाए जाते थे। भोग में क्या करते, करते थे कि जो मूर्ति है, फिर वो प्रभु राम की हो, प्रभु कृष्ण की हो, या महाविष्णु की मूर्ति हो, या किसी भी देवी देवता की मूर्ति हो, उस मूर्ति के आगे छप्पन भोग जो है वो चढ़ाए जाते थे। मतलब छप्पन प्रकार के अन्न जो है वो बनाए जाते थे और उसे छप्पन भोग कहा जाता था। और वो सुबह शाम छप्पन भोग कृष्ण के लिए या प्रभु राम के लिए चढ़ाए जाते थे और उसके बाद ही अन्न ग्रहण किया जाता था। और तीसरा जो था वो मार्ग, तीसरी जो बातें उनमें थी वो थी श्रृंगार। ये जो सारे वैष्णव थे ये क्या करते थे, उस राम की मूर्ति को, उस कृष्ण की मूर्ति को वो श्रृंगार करते थे। उनके लिए गहने, उनके कानों की बालियां, उनके वस्त्र, इसकी ओर उनका ध्यान होता था और उसी में खो जाते थे। गुरु गोरखनाथ ने इस मार्ग का भी खंडन किया। उन्होंने कहा कि मनुष्य राग, श्रृंगार और भोग में अटक जाता है, उस कृष्ण की मूर्ति में या वो प्रभु राम की मूर्ति में या महाविष्णु की मूर्ति में वो अपने आप को खो देता है और इससे उसका उद्धार नहीं हो पाएगा। इसलिए वो अक्सर कहते थे कि इसलिए वैष्णव मार्ग भी जो है वो समाज के लिए अच्छा नहीं है। समाज के उद्धार का एकमेव अच्छा जो साधन है वो है योग मार्ग, या उसे उन्होंने दिव्य मार्ग कहा था। फिर इसके बाद क्या हुआ, वैष्णव जो थे, वैष्णव मार्ग, और वैष्णव मार्ग के बाद जो है गणपति मार्ग आया। गाणपत्य बोलते हैं इसे, गाणपत्य मार्ग। गण गाणपत्य मार्ग में क्या हुआ कि जो हमारा समाज था, जो मानव समाज था, वो क्या करता था, गण गणेश जी की पूजा करता था।
क्योंकि सभी पुराणों में ये कहा गया कि श्री गणेश जो है, ये आरंभ की देवता है, शुभ देवता है। रिद्धि और सिद्धि जो है, इनके वो स्वामी हैं और लोगों को रिद्धि, सिद्धि और धन जो है, उसकी आवश्यकता होती ही है। और इसीलिए उन्होंने गणेश जी की आराधना शुरू की, गणेश जी को प्रसन्न करने को, करने का उन्होंने शुरू किया। तो गाणपत्य जो मार्ग था, यह मार्ग भी काफ़ी लोकप्रिय रहा। काफ़ी लोग गणेश जी की पूजा करते थे। आज भी पूरे भारत में क्या, पूरे विश्व में गणेश जी की जो है वो पूजा की जाती है। महाराष्ट्र में लोकमान्य तिलक ने सार्वजनिक गणेशोत्सव शुरू करके वो जो गाणपत्य मार्ग था, उसका एक अलग स्वरूप, एक नया स्वरूप हमारे महाराष्ट्र में अब शुरू हुआ है और पूरे महाराष्ट्र में हर घर घर में श्री गणेश की गणेश की स्थापना होती है और साथ ही साथ एक सार्वजनिक गणेश मंडल में भी उसकी स्थापना होती है और कई सामाजिक अच्छे काम जो है उन गणेश मंडलों के द्वारा जो है वो किए जाते हैं। तो इस तरह का ये जो गाणपत्य मार्ग था वह चला। फिर लोगों के तर्क जो है बहुत अलग अलग होते हैं। फिर गणेश जी का जो गणेश जी गाणपत्य मार्ग के साथ साथ और एक तर्क जो है वो, और एक मार्ग जो है वो चला था और वो मार्ग था सौर्य मार्ग। सौर्य मार्ग मतलब सूर्य की आराधना करने वाले लोग। इसमें वो इस तरह से कहते थे कि अगर सूर्य की पूजा नहीं करेंगे, सूर्य की आराधना नहीं करेंगे तो कोई भी वनस्पति, प्राणी, पशु, पक्षी कोई जीवित नहीं रह सकता। तो सूर्य ही इस विश्व की देवता है, इसलिए सूर्य की पूजा की जानी चाहिए। इसी कारण से क्या हुआ कि सौर मार्ग जो है वो भी बहुत लोकप्रिय हुआ और गाणपत्य मार्ग के साथ साथ सौर मार्ग या सूर्य मार्ग जिसे हम कह सकते हैं वह प्रचलित हुआ। और इसके बाद क्या हुआ कि लोगों ने देखा कि श्री गणेश जी जो है ये तो शिवपुत्र है, तो गणेश की पूजा करने से अच्छा है कि हम शिव की पूजा करें, और इसलिए शिव शंकर की पूजा होने लग गई, उसे आगम मार्ग कहा कहा जाने लगा। अब शिव की पूजा होने लग गई, शिव की आराधना सभी और होने लग गई, तो लोगों ने देखा कि शिव की जो ई की मात्रा है वो शक्ति की मात्रा है। ई की मात्रा के बगैर शिव जो है वह शव है, और शव को शिव बनाने वाली माता है, वो शक्ति है। इसीलिए शाक्त मार्ग जो है वो भी उस समाज में शुरू होगा और लोग जो है शाक्त मार्ग की ओर भी काफ़ी लोग हैं जो वो मुड़े। आपने देखा होगा कि स्वामी परमहंस, रामकृष्ण परमहंस जैसे महाज्ञानी या स्वामी विवेकानंद जैसे महाविद्वान, ये लोग शाक्त मार्गी थे, माँ काली की वो पूजा करते थे। और इस तरह के अनगिनत संत जो है वो प्राचीन परंपरा से हमारे समाज में आए थे कि जो शाक्त की जो है वो पूजा करते थे।
शाक्त की जो पूजा करने वाले थे, इसी में से ही एक कपाली मार्ग निकला। कपाली, ये जो कपाली मार्ग थे, ये लोग कपाल में ही भोजन करते थे। कपाल मतलब क्या? सिर। मरे हुए आदमी का जो सिर होता है वो दफनाने के बाद उसको वो उकेरते थे और उसके जो सिर होता था ना, वो कपाल बोलते हैं उसे, उसी में ही वो लोग खाना खाते थे। और इसी से फिर अघोरी भी निकले, अघोरी मार्ग। इसमें ऐसे ऋषि संत हुए हैं अघोरी मार्ग में जो स्मशान में रहते थे। जलते हुए प्रेत को, प्रेत का हाथ निकालकर या पांव निकालकर उसको वो खाते थे। अघोरी थे। कहते कि वो अगर नज़र मारते तो उड़ता हुआ पंछी जो है वो मरकर नीचे गिरता और फिर उसे वो खा जाते। और कहते हैं कि कमंडल से पानी लेके उस राख पर जब वो छींटे मारते थे तो वो पक्षी फिर से जीवंत होकर आकाश में उड़ जाता था। इस तरह की अघोरी की अनंत कथाएं हमारे भारतवर्ष में देखी और सुनी जाती है। आज भी कई ऐसे अघोरी संत हैं जो हिमालय में रहते हैं, दूर दराज के जंगलों में रहते हैं, बीहड़ों में रहते हैं। कहते हैं कि आज भी वो इस तरह की अघोरी विद्या जो है उनके पास है और उससे वो काम करते हैं। अभी पीछे दो तीन वर्ष पूर्व जब प्रयाग में कुंभ था, उस कुंभ में माताजी और पिताजी के साथ मैं वहाँ पर गया था। हम घूमे थे उस कुंभ में। वहाँ पर हमें एक ऋषि मिले थे जिनका हाथ इस तरह से ऊपर ही उठा हुआ था और बिल्कुल पतला हो गया था वो हाथ, क्योंकि उन्होंने कहा कि ये 25-30 वर्षों से ये हाथ ऊपर ही है। वो हाथ बिल्कुल लकड़ी की तरह हो गया था, पतला था और इस तरह की उंगली जो है वो ऊपर थी उनकी। जब हम सभी संतों के, ऋषियों के दर्शन कर रहे थे तो उनकी हम मालूमात भी ले रहे थे, ये क्या है, ये कौन है, कहाँ से आए होंगे, क्या, इस तरह की जानकारी मैं ले रहा था। पिताजी और माताजी दर्शन कर रहे थे, वो बहुत धार्मिक प्रवृत्ति के हैं। मैं तो बस जानने की कोशिश कर रहा था। तो जब हम वो जानकारी ले रहे थे तो हमें बताया गया कि ये जो ऋषि है जिनकी उंगली और हाथ पूरी तरह से ऊपर उठा हुआ है, कहते हैं कि जब इन्होंने तपस्या की तो इनके उंगली में एक तरह की ताकत आ गई। ये जिस और उंगली कर देते थे, वो व्यक्ति हो, वो पशु हो, वो पक्षी हो, वो वृक्ष हो, वो जल जाता था, भस्म हो जाता था, वो मर जाता था। इसलिए उन्होंने वो उन्होंने हमें बताया कि इसलिए ये क्या करते हैं, हाथ को ऊपर ही रखते हैं आकाश की ओर। जब ये सोते हैं तब भी ये बैठे बैठे ही सोते हैं, वो नीचे हाथ को नहीं करते, या सो जाएंगे तो नीचे हाथ आ जाएगा और किसी को तकलीफ हो सकती है। इसी कारण उन्होंने ये बताया हमें कि इस इसी तरह से अनंत अनेक योगी जो है वो आपको इस तरह से जंगलों में, बीहड़ों में और हिमालयों में पाए जाते हैं। वो सच है झूठ है ये नहीं पता, लेकिन इस तरह की कथा हमें बताई गई और उनको हमने देखा है। तो इस तरह से फिर क्या हुआ, कपाली के साथ साथ अघोरी जो वो भी चला।
वस्तुतः संसार में दो ही मार्ग होते हैं, एक योग मार्ग होता है और दूसरा भोग मार्ग होता है। योग मार्ग ये कठिन मार्ग है, इसमें आपको योग करना है, आपको सीधे बैठकर नामस्मरण करना है, ईश्वर की आराधना करनी है या कुंडलिनी जागृत करनी है और आपको षष्टांग योग करना है जो नाथों ने दिया। गोरखनाथ ने षष्टांग योग कहा, अष्टांग योग नहीं। पतंजलि ने अष्टांग योग दिया था, उसमें से यम नियम को निकाल दिया था गोरखनाथ जी ने और उन्होंने उनको षष्टांग योग किया था। मैं आगे के वीडियो में ये आपको बताऊंगा। तो इस तरह से योग मार्ग और भोग मार्ग, ये दोनों मार्ग जो है ये अलग-अलग मार्ग है। योग मार्ग ये कठिन मार्ग है, इसलिए लोग भोग मार्ग की ओर गए थे। और नाथ संप्रदाय में जो हीनयान और वज्रयान जो शाखाएं थी, इन वज्रयान और हीनयान शाखा जो थी, ये भी क्या हुए, ये भी भोग की ओर ही चले गए थे, ये भोग मार्गी हो गए थे। इन लोगों में मदिरा पीना, मांस खाना और स्त्रियों के संग साथ संग करना, इसमें कोई उन्हें मतलब तकलीफ नहीं थी, वो इस बात को सहज ही लेते थे। और फिर आगे चलकर इसको ही उन्होंने सहजयान भी उन्होंने कहा था। लेकिन जब इन बातों को गोरखनाथ देख रहे थे तो उन्होंने इसका कड़ाई से विरोध किया। उन्होंने कहा कि इस तरह से नहीं होता, भोग से कभी भी योग की तरफ नहीं जाया जाता। योग आपके कल्याण के लिए है, योग आपकी मुक्ति के लिए है, भोग आपको विनाश की ओर ले जाता है। इन सारी बातों को बताकर उन्होंने इन बातों का खंडन किया। और इन्होंने जो किया है, गुरु गोरखनाथ ने जो जितना धर्म को शुद्ध किया है, जितने सनातन धर्मों को अच्छी देन दी है, उतनी देन उनके बाद भी कोई नहीं दे सका है, उनके आगे भी किसी ने नहीं दी थी। तो वो जो मार्ग था, योग का जो मार्ग है, इस मार्ग को गुरु गोरखनाथ ने दिव्य मार्ग कहा। ये दिव्य मार्ग है, आपको दिव्यता देगा। आपकी संस्कृति, आपके विचार, आपके आचार, आपकी, आपके योग, आपकी ध्यान, आपकी धारणा, आपकी तपस्या, इसको वो ठोस आधार देगा और ये आपको शिवत्व प्रदान करेगा। आपको मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी, आप शिवत्व को पा जाएंगे, मतलब आप शिव हो जाएंगे स्वयं। लेकिन सिर्फ बताने से कोई शिव नहीं हो जाता या कि सुनने से कोई शिव नहीं हो जाता। उसके लिए जो प्रक्रिया है वो प्रक्रिया कठिन है और उस कठिन प्रक्रिया से चलकर ही मनुष्य जो है वो योगी बन जाएगा। बिल्कुल सीधी बात है। सोना जो है, सोने, सोना जो है वो जब आग में तपेगा जब वो ठुकेगा, पीटेगा, तब चलकर सोना जो है वो बाहर आता है। ऐसे ही किसी के जीवन का सोना नहीं होना है। और इसीलिए गुरु गोरखनाथ ने कहा था कि ये दिव्य मार्ग है, इसमें दिव्य विचार लेकर जब आप आएँगे, आपको शिवत्व को प्राप्त करना है, तो आपको ये भोग मार्ग जो है, ये भोग मार्ग आपको समाप्ति की ओर ले जाए। फिर कुछ लोगों ने कहा कि गंगा में स्नान करने से मुक्ति होती है। उन्होंने इसको भी कहा कि नहीं, ऐसा भी नहीं हो सकता। अगर गंगा में स्नान करने से मुक्ति मिलती है तो गंगा में तो कई मछलियाँ हैं और कई तरह के जीव है, उन जीवों को भी मुक्ति मिल जानी चाहिए थी, तो उसे भी उन्होंने विरोध किया। साथ ही जैन, जैनों में जो दिगंबर पंथ था, उस दिगंबर पंथ का भी उन्होंने विरोध किया। दिगंबरों का मानना था कि ईश्वर और हमारे बीच ये कपड़े आते हैं, और इसलिए अगर हम ये कपड़े ही उतार कर फेंक दे, हम अपने इंद्रियों पर अगर ताबा कर ले, तो हो सकता है कि ईश्वर से हमारा मिलन जो है वो सहज हो जाए। गुरु गोरखनाथ ने इसका भी बड़ी जोरदार तरीके से खंडन किया। उन्होंने कहा, अगर नंगे रहने से ईश्वर की प्राप्ति होती है तो कुत्ता, बिल्ली, शेर, बाघ, है ना, और जो भी जितने भी वन्य प्राणी है, गाय भैंस से लेके सारे के सारे प्राणी, इन सभी, ये सभी तो नंगे ही रहते हैं, फिर इन्हें भी तो मुक्ति मिल जानी चाहिए थी। तो इस तरह से एक उस ज़माने में छठी सातवीं शताब्दी में इस तरह का एक विद्वान पुरुष नाथ संप्रदाय में आता है और वो एक नाथ संप्रदाय को एक अलग दिशा में ले जाता है, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। गोरखनाथ उस समय में जो बाह्याडंबर थे, कर्मकांड थे, उन पर वार कर रहे थे। एक बात आप ध्यान में रखिए कि उनके पूर्व गौतम बुद्ध ने इन्हीं पर वार करके एक बुद्ध, बुद्ध मार्ग, बुद्ध धम्म इसकी स्थापना की। महावीर ने इन्हीं बातों पर प्रहार करके जैन मार्ग की, जैन धर्म की जो है आप कह सकते हैं कि उन्होंने स्थापना की थी, और वो आडंबर फिर भी चले आ रहा था। लगभग दूसरी शताब्दी में जैन और बौद्ध की धम्म की स्थापना जो है वो आपको देखने को मिलती है, और छठी या सातवीं शताब्दी में गोरखनाथ ये सब देख रहे हैं और वो शुद्धि करना चाहते हैं अपने समाज, अपने धर्म की, लोगों के मानसिकता की शुद्धि करना चाहते हैं। जब तक धर्म ही शुद्ध नहीं होगा तब तक आप कुछ नहीं कर सकते। लोग भाग रहे हैं, कोई सूर्य की पूजा कर रहा है, कोई विष्णु की पूजा कर रहा है, है ना, कोई जंगली जानवरों की पूजा कर रहा है, कोई नाग की पूजा कर रहा है, कोई शिव की पूजा कर रहा है, कोई शक्ति की पूजा कर रहा है, कोई गणपति की पूजा कर रहा है।
तो ये जो सब सारा चल रहा था, इससे सनातन धर्म बढ़ रहा था। सनातन धर्म के लोगों पर तरह तरह के अन्याय जो है वो किए जा रहे थे। वेदों के पुरुष सूक्त के अनुसार मनु ने जब मनुस्मृति लिखी, कर्म आधार पर जिन वर्णों का बंटवारा किया गया था, वो जाति आधार पर होने लग गया था। स्पष्ट था, ब्रह्म जानी तोची ब्राह्मण, जो ज्ञानदान का कार्य करेगा वह ब्राह्मण था। जो शक्तिशाली वर्ग था, जो सुरक्षा कर सकता है, उन्हें क्षत्रिय कहा गया। जो बैठकर व्यापार करते रहे, कर रहे हैं हर तरह का व्यापार, तो उसमें किसानी भी आई, मजदूरी भी आई, ये सारे लोग ये वैश्य में चले गए। और जिन लोग, जो लोग दिन भर मेहनत कर रहे हैं, इधर उधर से इधर से उधर से घूम रहे हैं, सारे छोटे बड़े काम जो है वो कर रहे हैं, उन्हें शूद्र कहा गया था। लेकिन बड़ी होशियारी से बाद में इस कर्मगत समाज रचना को जातिगत समाज रचना करके ब्राह्मण को छोड़कर, मतलब ब्राह्मण, ब्राह्मणेतर जो थे उनके लिए धर्म के सारे दरवाजे बंद हो गए थे, उन पर तरह तरह के अन्याय अत्याचार हो रहे थे, कर्मकांड और बाह्यांडंबर में इस तरह से उनको पीसा जा रहा था, क्योंकि वो वेद नहीं जानते थे, वह संस्कृत नहीं जानते थे। किसी के भी घर पुत्र होता है तो वो ब्राह्मण को जाके पूछता था कि इसका क्या नाम रखे। आज भी हम बदले नहीं है, 21वीं शताब्दी की बस बड़ी-बड़ी बातें हम लोग करते हैं। आज भी पढ़े लिखे लोग अपनी शादी जोड़ने से पूर्व कुंडलियां मंगाकर जोड़ते हैं, और वो जोड़ने वाले डॉक्टर है, इंजीनियर है, प्रोफेसर है, शिक्षक है, वकील है। तब हमें शर्म आती है कि इस 21वीं शताब्दी में बड़ी-बड़ी विज्ञान की बातें करने वाले हम लोग आज भी हमारी शादी कुंडलियां देखकर जोड़ते हैं। आज भी गाय भी अगर हमारी गुम हो जाती है तो आज भी हम ब्राह्मण के पास जाते हैं और उनको पूछते हैं कि भाई हमारी गाय गुम हो गई, और फिर वो ब्राह्मण बताता है पूर्व की ओर मिलेगी, और वो गाय हमें दक्षिण की ओर मिलती है। आज भी पुत्र जन्म के बाद पुत्र के उस जन्म का समय हम उस ब्राह्मण को बताते हैं, और फिर वो ब्राह्मण कोई पता नहीं क्या देखता है, वो कुंडली बनाता है और कहता है कि इसका नाम गा से रखो, डी से रखो, ओ से रखो, पता नहीं ओ से डी से कौन से नाम निकालेंगे आप। तो इस तरह की अद्भुत सारी चीज़ें आज भी हो रही है। और उस युग में छठी सातवीं शताब्दी में हमारे गुरु गोरखनाथ इन चीज़ों को, इन चीज़ों का खंडन कर रहे हैं, इन चीज़ों को नकार रहे हैं।
सोचिए आप कि कितना प्रकार, कितने प्रकांड पंडित होंगे हमारे गुरु गोरखनाथ। वो जाति पाति को भी तोड़ रहे हैं। उन्होंने कहा कि नाथ संप्रदाय में कोई जाति नहीं पूछी जाएगी किसी को। आपको देखो, मैंने बताया, पिछले वीडियो में हमने देखा कि सारे नाथ जो थे, इन सबके जन्म अद्भुत है। पता ही नहीं कि वो कौन है, पता ही नहीं उनकी जाति क्या है, पता ही नहीं उनका धर्म क्या है, पता ही नहीं उनके माँ बाप कौन है। अनाथों को नाथ करने वाला यह नाथ संप्रदाय गुरु गोरखनाथ की वजह से अत्यंत विशाल हृदयी यह संप्रदाय बना। और इस संप्रदाय ने कई गरीब दी, दीन दलित सारों को अपनाया। अगर मैं ये कहूँ कि नाथ संप्रदाय यदि इस संसार में आविर्भूत नहीं होता या गुरु गोरखनाथ अगर इस धरती पर जन्म नहीं लेते तो मैं ये दावे से कह सकता हूँ, ये अतिशयोक्तिपूर्ण आपको नहीं लगना चाहिए कि सनातन धर्म या हिंदू धर्म छठी या सातवीं शताब्दी में ही समाप्त हो गया होता, क्योंकि सनातनियों के लिए झगड़ने वाला, लड़ने वाला सनातन यह धर्म, इसकी भगवी ध्वजा, गेरुई ध्वजा लहराने वाला कोई नहीं था भारत में। गौतम बुद्ध और महावीर के प्रकांड पांडित्य ने सनातन धर्म को तोड़ दिया था, जिसको आजकल आप हिंदू धर्म समझ रहे हैं। ये धर्म पूर्ण पूर्ण रूप से टूट गया था, लोग बिखर गए थे, लोग नहीं समझ रहे थे कि हमें क्या करना चाहिए। कर्मकांड और पाखंड और बाह्यांडंबर से लोग त्रस्त थे। कहाँ से छप्पन भोग खाना खिलाए गरीब आदमी, आम आदमी कहाँ से गीत गाकर भगवान को रिझाए, गरीब आदमी कहाँ से हमारे विष्णु को, महाविष्णु को और कृष्ण को श्रृंगार करे, कहाँ से पिता की मृत्यु के बाद उनको पिंड दान करने के लिए गाय दान करे, कहाँ से ये सारी चीजें हो। इसीलिए जो सामान्य व्यक्ति था वो त्रस्त था। एक तो उसने खेती बेच बाच कर, घर दार सब कुछ बेच कर उन्होंने अपने पिता के लिए, अपनी माता के लिए स्वर्ग के द्वार जो है, मोक्ष के द्वार खुले किए थे इन पंडा और पंडितों के कहने पर। और इस तरह की जो सरेआम लूट जो थी वो, वो तब भी चल रही थी, आज भी चल रही है। तब तो उन पे आप कह सकते कि ज़बरदस्ती से उनको वो करने पर बाध्य किया जाता था। आज हमारा दुर्भाग्य ये है कि हम स्वयं इन लोगों के पास जाकर हमारे पूर्वजों को स्वर्ग प्राप्ति के लिए या उनके मोक्ष प्राप्ति के लिए हम विधियाँ करवाते हैं। गुरु गोरखनाथ ने इन सारी चीज़ों को तोड़ा था, नकारा था, लेकिन इसके बावजूद भी इतने तेरह सौ वर्षों के बाद हम लोग अभी भी नहीं सुधरे हैं। ये सबसे बड़ी हमारी विडंबना है हमारे मानव समाज की, हमारे सनातन धर्म की विडंबना है कि आज भी हम मंदिरों में अटके हुए हैं, आज भी हम लोग कर्म कांडों में अटके हुए हैं, आज भी हम लोग भजन कीर्तनों में अटके हुए हैं। कथाकारों ने मजाक बना के रख दिया है सनातन को। मजाक चल रही है, मजाक। राधे राधे के भजन करने वाले, श्री राम की कथा करने वाले अपने स्टेज पर से अन्य धर्मों की जय जयकार कर रहे हैं। मैं बिल्कुल इस मत का नहीं हूं। अन्य धर्म बिल्कुल अच्छे हैं, होंगे। वो धर्म के मुल्ला, मौलवी, पंडित, पादरी वो कभी भी तुम्हारे धर्म के किसी भी संत का, तुम्हारे धर्म के किसी भी ईश्वर का अगर जय जयकार नहीं करते तो आप लोगों को किसने यह हक दिया कि आप उनके देवी देवताओं का आप जय जयकार करें? करना है आप घर पे बैठिए या आप जाइए मस्जिदों में, आप वहां पे जय जयकार कीजिए। आपको किसने हक दिया कि व्यासपीठ पर बैठकर आप लोग धर्मों के साथ खिलवाड़ करें? आप जैसे लोगों के कारण ही सनातन धर्म का नाश हुआ है। बहुसंख्य हिंदू धर्म के लोग इस देश में रहते हैं, बस नाम के लिए रहते हैं। आज भी इसे हिंदुस्तान नहीं कहा जाता। सनातनियों की रास की यही कारण थे जो सातवीं शताब्दी में थे, वो आज इक्कीसवीं शताब्दी में भी वही कारण है। यहाँ महाराष्ट्र में कीर्तनकारों ने तो सनातन धर्म के प्रचार के लिए वो कीर्तन करते हैं, तमाशा कर दिया है कीर्तनकारों ने, तमाशा। कीर्तन क्या है? कॉमेडी शो है। ईश्वर का कहीं गुणगान नहीं है, धर्म की कोई बात नहीं है। सामाजिक सुधार के नाम पर इन लोगों ने तमाशा करके रख दिया है।
हमारे ज्ञानेश्वर, तुकाराम, नामदेव, एकनाथ, बहिनाबाई, जनाबाई, ये जो सारे जो थे, ये सारे संतों ने हमें धर्म का मार्ग, सच्चा मार्ग दिखाने के लिए इन लोगों ने अपना पूरा जीवन जो है वो बिता दिया, पूरा जीवन अर्पण कर दिया इस समाज के नाम। उनके कीर्तन और प्रवचनों में ईश्वर का गुणगान होता था और ईश्वर की ओर जाना ही आपका एक एकमेव मार्ग है, ये लोगों को वो बताते थे। फिर वो सगुण मार्ग की ओर हो या निर्गुण मार्ग की ओर हो या किसी भी मार्ग की ओर हो, वो लोगों को विचार करने के लिए ये विषय दे देते थे कि आपको इस मार्ग से जाना पड़ेगा, आप ईश्वर प्राप्ति कर लेंगे। आप सच्चे ईश्वर को अगर प्राप्त करना चाहते हैं तो ये करिए। आज क्या चल रहा है? मजाक बना के रख दिया है इन धर्म पंडितों ने, स्वयं घोषित धर्म पंडितों ने। और कुछ संगठन धर्म के ठेकेदार बने हुए हैं, वो सोचेंगे कि कोई प्रेम विवाह करेगा या नहीं करेगा, वैलेंटाइन डे कोई मनाएगा या नहीं मनाएगा, ये वो तय करेंगे, हम तय नहीं कर पाएंगे। तो इस तरह की जो समाज में बुराइयां और कुरीतियां घुसी है, ये कुरीतियां इनके स्वरूप बदल भले ही गए हो, लेकिन ये कुरीतियां सातवीं शताब्दी में भी थी। और गुरु गोरखनाथ एक में उस तत्कालीन संत थे जिन्होंने कड़ाई से इनका खंडन किया, इनका विरोध किया और बिल्कुल वज्र की तरह वह खड़े रहे। और इस तरह के संतों का, इस तरह के ऋषियों का योगदान हमारे देश में है। आदि शंकराचार्य भी निकले थे दक्षिण से लेकर हिमालय तक, जो जो भी मिला उन सबको वाद विवाद में हारते हराते वो वहाँ पर पहुँचे थे और उन्होंने फिर से सनातन धर्म को नव संजीवनी दी थी। कि उनके भी पूर्व गुरु गोरखनाथ ने इस तरह से समाज को, हमारे सनातन धर्म को सुधारने की भरकस कोशिश की थी। पर दुर्दैव है हमारा कि आज भी हम नहीं सुधरे हैं, आज भी हम वही कर्मकांड और बाह्यांडंबरों में हम लोग अटकते हुए जा रहे हैं। ये जो है ये हमारे लिए बहुत दुख की बात है, दुर्दैव की बात है कि हमें गुरु गोरखनाथ के कहे मार्ग पर चलना चाहिए था, जो कि हम नहीं चल रहे हैं। ठीक है, काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा। अभी हम ये आठवां पुष्प हम यहीं ख़त्म करते हैं। नवे पुष्प में गुरु गोरखनाथ जी के बारे में और जानकारी लेंगे। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। जय हरि, जय जय रामकृष्ण हरि।